प्याज का निर्यात कब होगा चालू? प्याज का जो प्याज का जो भाव था दिन प दिन गिरता चला जा रहा है। हमारे किसान भाइयों के फ़सलों पर एक दो रुपये प्रति किलो के हिसाब से रोज़ इसका भाव घट रहा है, लेकिन सरकार इन पे गौर नहीं कर रही है। प्याज के निर्यात को लेकर हमारे किसान भाई बहुत चिंतित हैं और उन्हें लग रहा है कि शायद हमारी सरकार निर्यात पे कुछ नया तरीका ढूंढे, लेकिन सरकारें अभी इस पे कोई गौर नहीं कर रही हैं और हमारे किसान भाइयों का इसका लाभ नहीं मिल पा रहा है। किसान भाइयों, मैं आपको बता दूँ, जो भारत सरकार है इकतीस मार्च तक एक्सपोर्ट बंद कर रखा है, जो निर्यात विदेशों में अपना प्याज इंडिया से बाहर जा रहा था, यहाँ की सरकार ने रोक लगा दिया है। और यही कारण है, यही वजह है जो प्याज में काफ़ी गिरावट दिन ब दिन देखने को मिल रही है। यहाँ प्याज रुड़ रहा है, विदेशी राज्यों में प्याज खाने को नहीं मिल रहा है। बांग्लादेश में जो प्याज सत्तर अस्सी रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा था और इस समय डेढ़ सौ से लेकर एक सौ अस्सी रुपये प्रति किलो के हिसाब से बांग्लादेश में प्याज का भाव हो चुका है, लेकिन हमारे किसान भाइयों को इसका लाभ नहीं मिल पा रहा है। कई राज्य ऐसे हैं जो भारत सरकार से मांग कर रहे हैं, निर्यात खोलने के निवेदन कर रहे हैं और कई हमारे राज्य हैं जो काफ़ी प्याज को लेकर चिंतित हैं और उनका प्याज नहीं बिक पा रहा है और काफ़ी घाटा देखने को मिल रहा है। बहुत सारे किसान भाइयों के ऊपर कर्जा भी है। वो सोचे थे कि इस साल हमारा प्याज अच्छा आमदन देगा, हम अपना कर्जा ख़त्म करेंगे, लेकिन लग रहा है कि उनका कर्जा भी इस साल नहीं ख़त्म होगा, क्योंकि फ़सल उगाने में और उसको काटने से लेकर मंडी तक पहुँचने में काफ़ी खर्चा आता है किसान भाइयों का, लेकिन उसका लाभ भी इस साल उनको मिलने वाला नहीं है। किसान भाइयों के चेहरे पे बहुत खुशी थी कि इस साल शायद हम अपने प्याज में अच्छी रकम कमा सकते हैं और इस साल शायद हमको मुनाफा अच्छा होने वाला है, लेकिन किसान भाइयों के साथ ऐसा नहीं हुआ।
हो सकता है अभी एक दो महीना लग सकता है एक्सपोर्ट खोलने में, क्योंकि इस पर बैठक हो रही है। किसान भाई अपने हक के लिए लड़ाई कर रहे हैं, सरकार से मांग कर रहे हैं, विनती कर रहे हैं कि हमें इसका लाभ मिले और हमारा जो ट्रांसपोर्ट जल्दी चालू हो जाए। निर्यात चालू होने से हमारे किसान भाइयों को लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। फ़िलहाल ऐसी कोई खबर निकल के सामने नहीं आई है और जल्द ही सरकार कुछ न कुछ किसान भाइयों के हित में करेगी। लेकिन हमारे कई ऐसे विदेशी राज्य हैं जहाँ प्याज को लेकर काफ़ी उनको मशक्क़त झेलनी पड़ रही है। वहाँ की जो जनता है प्याज को लेकर काफ़ी परेशान है और अपने सरकार से मांग कर रही है कि प्याज के भाव में काफ़ी उछाल आ चुका है, इसे सस्ता किया जाए। सस्ता तभी होगा जब भारत से एक्सपोर्ट चालू होगा। तो कई राज्य ऐसे हैं जो भारत सरकार से विनती कर रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि हमें अपना प्याज दीजिए और ऐसा ना होने पर कई विदेशों में काफ़ी प्याज महंगा होने का चांस है। कई राज्यों में जो प्याज की आवक है काफ़ी ज़्यादा है और हमारे किसान भाइयों को इसका लाभ नहीं मिल पा रहा है। और हमारे नासिक के किसान भाई, महाराष्ट्र किसान भाई, जयपुर के किसान भाई काफ़ी चिंतित हैं अपने प्याज को लेकर, क्योंकि यहाँ जो प्याज की खेती काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होती है और अपने प्याज को रख रखाव के लिए काफ़ी उनको परेशानी झेलनी पड़ती है, लेकिन उनको इसका कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। सरकार इन पर ध्यान नहीं रख रही है। तो अगर सरकार ध्यान नहीं रखेगी तो आगे चलकर शायद फसल में काफ़ी रुकावट आ सकती है, क्योंकि फसल नहीं होगा तो किसान भाई को लाभ कैसे मिलेगा। लेकिन किसान भाई अगर लाभ लेना चाहते हैं तो आप ऐसे ही काम करते रहें। सरकार है, शायद आपके हक में कोई ना कोई रास्ता निकाले, क्योंकि सरकार हर किसी के साथ है और हर किसी के हक में रहती है। हो सकता है सरकार कोई मजबूरी हो या कोई उसके नया तरीका कोई ढूंढ रहा हो प्याज को लेकर, जल्द ही कैसे कोई फैसला निकलेगा तो इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जाएगा। फ़िलहाल हम जान लेते हैं आज का जो भाव है, जो प्याज चालीस से पैंतालीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा था, आज वही प्याज पंद्रह से बीस रुपये बाईस रुपये जाके सिमट जा रहा है और हमारे किसान भाइयों को बहुत ही कम रेट में अपने माल को बेचना पड़ रहा है।
कपड़ा।